जय जोहार। छत्तीसगढ़ मेहनत कश लोगों का प्रदेश है। इस पावन भूमि को हमारे किसानों और श्रमिक भाइयों ने अपनी मेहनत के पसीने से उर्वर बनाया है। लहलाते खेतों की बात करें या अंधेरी खदानों से खनिज ढूंढ लाने की बात करें, कारखानों में धधकते लोहे से मजबूत स्टील बनाते हाथों हों या वनांचल में महुआ, तेंदू पत्ता जैसे वनोपज इकट्ठा करने वाले हाथ हों, देश को, प्रदेश को हमारे किसान भाइयों और श्रमिक भाइयों ने ही अपने मजबूत कंधों में संभाल रखा है। 1 मई को हर साल हम इन्हीं मेहनतकश लोगों के प्रति अपना आभार व्यक्त करने के लिए मजदूर दिवस मनाते हैं। आप सभी को मालूम है कि हर छत्तीसगढ़िया के आहार में बोरे बासी का कितना अधिक महत्व है। हमारे श्रमिक भाइयों, किसान भाइयों और हर काम में कंधे से कंधा मिलाकर चलने वाली हमारी बहनों के पसीने के हर बूंद में बासी की महक है। जब हम कहते हैं बटकी में बासी और चुटकी में नून, तो यह श्रृंगार हमें हमारी संस्कृति से जोड़ता है। डॉक्टर बघेल ने भी खूब कहा है, गजब विटामिन भरे हुए है छत्तीसगढ़ के बासी में। आपको बताना चाहूँगा कि गर्मी के दिनों में बोरे बासी शरीर को ठंडा रखता है, पाचन शक्ति बढ़ाता है, त्वचा की कोमलता और वजन संतुलित करने में भी यह रामबाण है। बोरे बासी में सारे पोषक तत्व मौजूद होते हैं। हमें हमारी युवा पीढ़ी को अपने आहार और संस्कृति के प्रति गौरव का एहसास कराना बहुत ज़रूरी है। इसलिए मैं आप सभी से अपील करता हूं कि 1 मई को हम सब छत्तीसगढ़िया बोरे बासी के साथ आमा के अथान और गोंदली के साथ हर घर में बोरे बासी खाएं और अपनी संस्कृति और विरासत पर गर्व महसूस करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।